हमारे साथ गुजरात के वडगाम से MLA हैं जिगनेश मेवानी। आज यहाँ पे जो शाहीन बाग में प्रोटेस्ट हो रहा है, पिछला इकतालीसवां दिन है उस प्रोटेस्ट का, और यहाँ पे एक गाला प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था, फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी हुई थी, उसमें ये एज गेस्ट आए थे। जानेंगे इनसे। जिग्नेश, आज 26 जैन है, कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लीमेंट किया गया था, उसका ये सेलिब्रेशन है जो हर साल होता है, लेकिन people are out on the streets to register their protest on this particular day. मतलब इतने लंबे टाइम के बाद सेलिब्रेट सेलिब्रेशन के साथ साथ उनके अपने रिजर्वेशन है और वो बोल रहे हैं कि हम इस कॉन्स्टिट्यूशन को प्रोटेक्ट करने के लिए रोड पे आए हैं। कैसे देखते हैं आप?
देखिए, स्वतंत्रता के इतने सालों के बाद आ, समाजवाद की ओर हम कितना आगे बढ़े और किस कर, कदर हम लोगों ने सचमुच इस मुल्क को धर्मनिरपेक्ष बनाया, ये उपलब्धियां सेलिब्रेट करते हुए आज हमको तिरंगा लहराना चाहिए। उसकी बजाय जो जुनैद की माता जी है और जिन राधिका वेमुला ने अपने रोहित को खोया, उन माताओं को तिरंगा लहराना पड़ता है शाहीन बाग की दादियों के साथ ये कहते हुए कि कुछ भी करो, इस मुल्क के संविधान को खत्म मत करो। ये कितनी कितनी बड़ी बात है। स्वतंत्रता के इतने सालों के बाद हमारे संविधान की प्रस्तावना में जो धर्मनिरपेक्ष समाजवादी लोकतंत्र की कल्पना की गई है, वो अब तक तो साकार हो जाना चाहिए था। उसके बजाय हो क्या रहा है? कानून और संविधान के धज्जियां उड़ रहे हैं। आज मोदी जी किनके साथ सेलिब्रेट किए? बोल्सोनारो। क्या चरित्र है उस आदमी का, क्या कमेंट्स वो आदमी करता है, मिलिट्री डिक्टेटरशिप को सेलिब्रेट करता है ब्राजील के चौराहे पे खड़ा होकर, कुछ भी बकता है बहनों के लिए, तुम्हारी औकात नहीं कि मैं तुम्हारा रेप करना पसंद करूं, ऐसा जो नेता बोला है उसके बगल में बैठकर मोदी जी को रिपब्लिक डे बनाना है। ये दिन दिखने पड़ेंगे हमको। क्या अमित शाह का बयान आया आज अखबारों में छपा है कि हमको वोट करो तो शाहीन बाग को उजाड़ देंगे। अरे कुछ क्रिएट करने की बात करो ना कि हमको वोट करो हम इतना इतना क्रिएट करेंगे, हमको वोट करो तो हम इस शाहीन बाग को उजाड़ देंगे, ये नारा लगा रहे हैं। क्यों भाई? शाहीन बाग क्या है? वो स्ट्रक्चर है, मकान थोड़ी है कि आप बुलडोज कर देंगे। वो तो हौसला है, स्पिरिट है, एक ऊर्जा है, एक जज्बा है। जज्बे के ऊपर कैसे बुलडोजर लगाओगे? क्यों निकले लोग सड़क पे? उनको कोई काम धंधा नहीं है। इस मुल्क के मुल्क को बचाने के लिए निकले हैं, आइडिया ऑफ इंडिया और संविधान को बचाने के लिए निकले हैं।
क्यों लगता है
मोदी जी को खुद का डिग्री का सर्टिफिकेट दिखाना नहीं, आपका और हमारा मांगना है। कहां से लाएगी इस मुल्क की गरीब जनता? इस देश के गरीब गुरबा के पास दस्तावेज है?
किसानों के पास है, भूमिहीनों के पास है, बहनें विधवाएं त्यक्ताएं उनके पास है, घुमंतु जातियों के पास है, जंगल में बसने वाले आदिवासियों के पास है, शहरों में स्लम्स में झुग्गी में जो बसते हैं उनके पास है, जिनके आशियाने खत्म हो गए फ्लड्स में उनके पास है। नहीं है, नहीं है तो क्या होगा? अभी अभी रिसेंटली किशोर नाम के हिंदू 55 साल के हमारे हिंदू भाई की मौत हुई डिटेंशन सेंटर में। आप ये क्यों करना चाहते?
क्यों लगता है Jignesh Mevani को कि आज संविधान खतरे में है, आज मुल्क खतरे में है?
हमको नहीं, पूरे भारत को लगता है। 50-60 लाख लोग सड़क पर उतरे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कहना पड़ा कि भैया बचाओ, मर गए, यहां तो डिस्ट्रक्शन ऑफ डेमोक्रेसी चल रहा है। बचाए लोकतंत्र जैसा कुछ, सिर्फ ठोक तंत्र है। भाजपा वाले भी बोल नहीं पाते मोदी और अमित शाह के आगे। आपका हमारा छोड़िए, आपकी हमारी आवाज को दबाने की कोशिश एक बात है, BJP के अंदर एक दिन ब्लास्ट होगा। इतना ग्रिप बनाए रखे है, इतना प्रेशर किए है, ये लोकतंत्र है। इसके लिए भगत सिंह बलिदान दिए, बाबा साहब ये दिन देखना चाहते थे। पूरे गुजरात की नाक कटवाई है इन्होंने, शर्मिंदा किया है पूरे गुजरात को, गुजरात की अस्मिता और गुजरात के गौरव को लांछन लगाया है। जैसे जर्मनी में किसी जमाने में सड़कों पर लोग खड़े रहते थे प्ले कार्ड लेकर, we are Germans, we are ashamed of what Hitler did, हम जर्मनी के लोग हैं, शर्मिंदगी महसूस करते हैं हिटलर ने क्या किया उसके लिए। उसी तर्ज पर गुजरात की जनता सड़क पर खड़ी रहेगी बैनर लेकर आने वाले दिनों में कि किसी जमाने में हम मोदी के लिए ताली बजाते थे हमारे बाप दादा।
आपने ब्राज़ीलियन गेस्ट की बात की जो हमारे चीफ गेस्ट हैं छब्बीस जनवरी के आज के गणतंत्र दिवस के, लेकिन आ, ये जो शाहीन बाग़ का प्रोटेस्ट जैसे जैसे इंटेंसिफाई हुआ, जो एक एक
नहीं, शाहीन बाग़ के प्रोटेस्ट के बारे में ऐसा कह रहे हैं कि बच्चों को आप बच्चों से नारे लगवा रहे हैं, अरे बच्चों से जबरन उनकी मर्जी के खिलाफ उनके पेरेंट्स पर दबाव बनाकर अहमदाबाद की डजनों स्कूलों में पत्र लिखवाए, किसकी फेवर में? CAA और NRC की फेवर में, और इल्जाम इन पर लगा रहे हैं। यहां जो हमारी दादियां, हमारी माँ बहनें बैठी है, तो उनके साथ बच्चे कहाँ जाएंगे? वो आएंगे, दादी बोलती है इंकलाब जिंदाबाद, तो बच्चा भी बोलेगा इंकलाब जिंदाबाद।
गवर्नमेंट और उसकी पूरी IT cell बोल रही है कि इनके वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, ये मिसगाइडेड लोग हैं जिनको आप जैसे लोग अपोजिशन, कांग्रेस, आम आदमी।
तो मिसगाइडेड लोग एक बार मिसगाइड हो गए, 40 दिन हो गए मिसगाइडेड, क्यों बैठे यहां पर लोग? जामिया के अंदर बहनों के हाथ पैर तोड़ दिए, उसके बावजूद कोई कार्रवाई नहीं, उसलिए बैठे। मोलेस्टेशन की कंप्लेन की है बहने हुए जामिया में, क्या कार्रवाई की आपने मोदी जी ने? कुछ नहीं। टीयर गैस के सेल छोड़े, एक स्टूडेंट की आंख चली गई, एक का हाथ कट गया। वाह क्या नजारा है मोदी जी, क्या गुजरात मॉडल अपने डिस्प्ले किया है।
जिस आयशी घोष का सर फोड़ा गया उसी के खिलाफ मुकदमा। भीमा कोरेगांव में जिन निहत्थे दलितों के हाथ पैर तोड़े गए उन्हीं पर मुकदमा। यह फांसीवाद का नंगा नाच है, उसके अतिरिक्त कुछ नहीं।
एक और सवाल इसमें ये कि इस पूरे प्रोटेस्ट को मलाइन करने की हर पॉसिबल कोशिश की जा रही है, कैसे देखते हैं आप?
हाँ तो करेंगे ना, उनके पास क्या मुद्दा है? चार साल ग्यारह महीना विकास की बात करने का, अब जब चुनाव के पंद्रह बीस दिन बाकी हो तो मंदिर मस्जिद, शमशान कब्रिस्तान, राम महिम, शाहीन बाग, यही करेंगे, इनके पास कुछ नहीं।
वो मैंने
अरविंद ने यहाँ जो यहाँ पर काम किया है, बिजली को लेकर, पानी को लेकर, शिक्षा के सवाल पर, चिकित्सा के सवाल पर, सड़कों के लेकर, इसका उनके पास कोई जवाब नहीं। मैं उनको चैलेंज करता हूं, चलिए ऑब्जेक्टिव एक एनालिसिस किया जाए। गुजरात के सोशल इंडिकेटर्स क्या है और पांच साल में अरविंद के सोशल इंडिकेटर्स क्या रहे हेल्थ और एजुकेशन के मामले में, उस पर डिबेट करिए ना।
अभी दिल्ली में इलेक्शन का माहौल है, ये जो आप बात बोल रहे हैं बहुत बड़ा पॉलिटिकल स्टेटमेंट दे रहे हैं, क्या जिग्नेश,
हाँ, सुपड़ा साफ होगा भाजपा का।
तो क्या Jignesh मेवानी आम आदमी पार्टी को फेवर?
क्यों होगा? हमने कहा इसलिए नहीं, ये शाहीन बाग में लोग बैठे सिर्फ इसलिए के लिए, इसलिए कि 45 साल का रिकॉर्ड जो बेरोजगारी ने तोड़ा है वो बेरोजगार युवा अब समझ रहा है। आप अयोध्या में मंदिर बनाओ, मस्जिद बनाओ, कुछ भी करो, हमारे पास रोजगार नहीं, यूथ ये रियलाइज कर रहा है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का ग्रोथ पहली बार माइनस में गया है, कोई लक्षण नहीं दूर दूर तक जीडीपी पांच परसेंट को क्रॉस करे और मजे कर रहे तिरसठ लोग। इतना पैसा उनके पास, पूरी भारत सरकार का बजट एक तरफ और मोदी जी के चाहिए ये तिरसठ लोग एक तरफ।
आप मुझे एक बात बताएं कि ये ये जो अभी सड़कों पे लड़ाई चल रही, ये ये हाउस में होने चाहिए थे, आ, लेकिन जिस तरह से लोकसभा फिर राज्यसभा से बिल पास हो गया, आ, उसको आप क्या देखते हैं? क्या इंडिया में अब अपोजिशन की ज़रूरत रह गई है? ये सारा अपोजिशन।
अपोजिशन तो, अपोजिशन की जरूरत तो पूरी दुनिया में है, हमेशा रहेगी, लेकिन आज जनता खुद अपोजिशन बनकर आई है। यदि विपक्षी दलों में कुछ लोग निकम्मे हैं, फूटे हुए हैं, करप्ट है, उनके गणित है, सेटिंगबाज है, तोड़बाजी करने वाले लोग हैं, तो नहीं बोलेंगे, तो जनता बोलेंगी जो जनता बोल रही है।
आखिरी दो सवाल, प्राइम मिनिस्टर का ये कहना है और होम मिनिस्टर का ये कहना है कि CAA को लोगों ने समझा नहीं है, इसमें हम सिटीजनशिप ग्रांट कर रहे हैं, किसी की सिटीजनशिप स्ट्रिप नहीं कर रहे हैं, आ, फिर इसमें इतना हंगामा क्यों क्रिएट किया जा रहा है?
अनडिस्क्रिमिनेटरी है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। आपको सिटीजनशिप मिले क्योंकि आप एक पर्टिकुलर रिलीजन को बिलोंग करते हैं, मैं एक पर्टिकुलर मजहब से आता हूं इसलिए मुझे ना मिले, ये कैसे चलेगा? मोदी जी कह रहे हैं कि नहीं NRC की कोई बात नहीं, अमित शाह के डजनों वीडियो उपलब्ध है जो कह रहे हैं कि NRC होके रहेगा।
अभी दो दिन पहले हमारे साथ डिबेट में थे गौरव भाटिया, भाजपा के प्रवक्ता, उन्होंने कहा कि जी हाँ NRC होगा। तो अभी इस मुल्क की जनता को रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, चिकित्सा दो ना। ये क्या नाटक लगा रखा है कि अब भाई आप तुम साबित करो नागरिक हो कि नहीं। स्टॉप दिस नॉनसेंस. आप अपनी डिग्री का सर्टिफिकेट दिखाओ ना मोदी जी, फिर हमारा मांगो।
एनपीआर नोटिफाई हो गया, एक अप्रैल से उसका एन्यूमरेशन प्रोसेस शुरू हो जाएगा। ये बात कही जा रही कि हम कागज़ नहीं दिखाएंगे।
सुनिए, एनपीआर के अंदर क्या प्रोविजन है? एक 87 के बाद आप पैदा हुए हैं, अपने माता पिता के जन्म के स्थल का और जन्म की तारीख का एविडेंस लेकर आओ। यार इस देश में हमको ये सब करना है, क्या नॉनसेंस लगा रखा है। रोजगार देखिए, ऐसी समाज व्यवस्था खड़ी करिए, ऐसी इकोनॉमी लेकर आइए कि 5, 10, 15 साल के हमारे पास रोड मैप हो और जिसके तहत हेल्थ और एजुकेशन तो फ्री ही हो जाए। ऐसी तो कोई बात ही नहीं। नारा दिया था सबका साथ सबका विकास, माइनस किसान, माइनस मजदूर, माइनस दलित आदिवासी मुस्लिम, माइनस युवा, प्लस अडानी, अंबानी, एस्सार, वेदांता, पोस्को, Larsen and Toubro, Jindal, business tycoons
जब आप ये बात बोलते हैं कि माइनस यूथ और माइनस ब्ला ब्ला ब्ला, एक सवाल उठता है कि ये रिजेंटमेंट एक मेन स्ट्रीम डिस्कोर्स का हिस्सा क्यों नहीं बन पा रहा? एक, एक बड़ी तादाद
बन पा रहा है। तभी तो महाराष्ट्र में सत्ता से बेदखल हुए, तभी तो झारखंड खोया, तभी तो दिल्ली और बिहार खोने वाले हैं और फिर गुजरात की बारी है। एक साल पहले भारत का जो नक्शा बनता था उसका लपेटा करते थे लोग न्यूज़ चैनल की डिबेट में आकर, सब सेफ्रॉन रहता था।
दिल्ली में आप
अब देखिए आधा भी नहीं बचा।
फाइनल क्वेश्चन, इस प्रोटेस्ट को, ये जो मूवमेंट चल रहा है, एक नए तरह का ऑर्गेनिक मूवमेंट है और इसने बहुत सारे स्टीरियोटाइप्स को तोड़ा है। मुस्लिम औरतें बाहर नहीं आती हैं, आज वो बड़े निडर होके आ रही हैं, अपने राइट्स को असर्ट कर रही हैं, अपनी आइडेंटिटी के साथ आ रही हैं और अपोलोजेटिक भी नहीं है वो अपनी आइडेंटिटी को लेके।
मैं आपको सच कहूं,
क्या, क्या फ्यूचर देखते हैं इस मूवमेंट का, क्योंकि गवर्नमेंट तो बहुत एडमेंट है।
देखिए अभी जो जज्बा हम लोग देख रहे हैं वो इनक्रेडिबल है और ये बात केवल CAA-NRC तक नहीं रुकेंगी। ये लोग जो लाखों की तादाद में सड़क पर उतरे हैं वो उनकी, उनकी चेतना को दिखाता है। तो मुझे लगता है आने वाले दिनों में यही लोग अपने अपने तरीके से और पब्लिक हेल्थ, एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट, ये असली मुद्दों पर भी लड़ेंगे। और मैं मानता हूं यही असली लड़ाई है। जाति और धर्म से ऊपर उठकर इंसानियत की बात हो, संविधान की बात हो, मुद्दे पर बात हो।
तो ये थे Jignesh Mevani, जिनका ये कहना है कि ये CAA, NPR और जो प्रपोजल है NRC की, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। बात होनी चाहिए मुद्दे की, रोज़गार की और जो बेसिक नीड्स हैं लोगों की, उनकी।